Hello friends, welcome to our YouTube channel civil services dream. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग UP PCS 2021 की टेस्ट सीरीज़ में Test-9 सॉल्व करेंगे। इसमें साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उन्हें देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में है कि निम्न में से कौन बायोडीजल पौधा है? ऑप्शंस हैं जावा घास, रतनजोत, गुग्गुल या फिर रोशा घास। तो क्वेश्चन वन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी, रतनजोत। देखिए जो रतनजोत है इसका जो वैज्ञानिक नाम है, साइंटिफिक नेम जो है वो है जेट्रोफा। ठीक है, जेट्रोफा कर्कस इसे बोलते हैं, इसका साइंटिफिक नेम है। और ये जो जेट्रोफा है, जेट्रोफा को उत्तर भारत में रतनजोत के नाम से ये जाना जाता है और ये एक बहुवर्षीय वृक्ष है। इसके बीजों से लगभग 40% तेल प्राप्त होता है। ठीक है, इसके बीजों से डीजल बनाने के जो सफल प्रयोग हैं वो किए जा चुके हैं। इस वजह से ये जो रतनजोत है इसको बायोडीजल पौधा भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन टू में है, अच्छे अवशोषक ही अच्छे उत्सर्जक होते हैं, ये कौन सा नियम है? ठीक है, जो अच्छे ऑब्जर्वर होते हैं वही अच्छे रिलीज, रिलीज भी अच्छा जो है करते हैं। तो इसमें ये पूछा गया है नियम कौन सा है। तो ऑप्शंस हैं स्टीफन का नियम, न्यूटन का शीतलन नियम, किरखॉफ का नियम या फिर न्यूटन का गतिविषयक नियम। तो क्वेश्चन टू का करेक्ट आंसर जो है वो है ऑप्शन सी, किरखॉफ का नियम। इसमें है क्या कि जो अच्छे अशोक, अवशोषक होते हैं वो अच्छे उत्सर्जक होते हैं। तो कैसे, इस नियम के अनुसार, किरखॉफ नियम जो है, इस नियम के अनुसार अवशोषक ही अच्छे उत्सर्जक होते हैं। कैसे, जैसे अंधेरे, अंधेरा कमरा है, ठीक है, उसमें यदि एक काली और एक सफ़ेद वस्तु ले लें और उसको समान ताप पर हम गर्म करें, गर्म करके हम अंधेरे कमरे में अगर उसे रखें तो हम देखेंगे कि जो काली वस्तु है वो अधिक विकिरण उत्सर्जित कर रही है, वो अधिक चमक रही है अंधेरे में। ठीक है, अधिक चमकेगी, विकिरण वो अधिक उत्सर्जित करेगी। तो इसी वजह से, और हम ये भी जानते हैं कि जो काला रंग होता है या काले कपड़े होते हैं वो सूर्य की रोशनी में, सूर्य की रोशनी को, उसकी गर्मी को अच्छे जो ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं, तो वो एक अच्छे अवशोषक भी होते हैं। तो इसी वजह से यही ये जो बात कही गई है वो किरखॉफ के नियम में कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन थ्री में है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा कूट की सहायता से उत्तर दीजिए। सूची एक में खोजें दी गई हैं, सूची दो में वैज्ञानिक जो खोज करता है, प्रथम खोजकर्ता सबसे पहले जिन्होंने खोजा है, ठीक है, तो वो यहाँ पे दिए गए हैं। तो खोज देख लीजिए, क्वांटम सिद्धांत, फोटोग्राफी फिल्म में, फोटोग्राफी जो है वो किसमें है, फिल्म में, ठीक है, ट्रायोड वॉल्व और नाभिकीय रिएक्टर। वैज्ञानिकों के नाम हैं Enrico Fermi, de Forest, Max Planck और जॉन कॉर्बेट। तो कूट की सहायता से हमें इसका आंसर देना है।
क्वेश्चन थ्री का जो करेक्ट आंसर है वो है option A three four two one. तो आइए मैच करते हैं। देखिए इसमें जो पहला है क्वांटम सिद्धांत, क्वांटम सिद्धांत हम लोग जानते हैं ये किसने दिया है, मैक्स प्लांक ने, ठीक है। तो मैक्स प्लांक जो है उन्होंने क्वांटम सिद्धांत दिया है, क्वांटम थ्योरी दी है। फिर आता है सेकेंड नंबर पे फोटोग्राफी, वो भी फिल्म में। तो जो फोटोग्राफी जो है वो जो फिल्म में ये ये जो है दी है, मतलब इसकी जो खोज करते हैं सबसे पहले इसकी जो शुरुआत की थी, इसकी खोज की थी वो थी जॉ, इसमें ये जॉन नहीं है, ये नहीं है, ठीक है, जॉन कार्बट ने की थी, ठीक है। जॉन कार्बट जो है वो सबसे पहले जो है ये फोटोग्राफी वो भी फिल्म में, फोटो और जो फिल्म की जो स्टार्टिंग की है वो जॉन जॉन कार्बट ने की है, ठीक है। थर्ड में आते हैं ट्रायोड वॉल्व। ट्रायोड वॉल्व की जो खोज की है वो डी फॉरेस्ट ने की है। इन्होंने क्या किया था, फ्लेमिंग का जो डायोड वॉल्व था उसमें इन्होंने एक तीसरा इलेक्ट्रोड और जोड़ दिया था, ठीक है, तो वो ट्रायोड वॉल्व बन गया। और फिर लास्ट में आता है नाभिकीय रिएक्टर। नाभिकीय रिएक्टर की जो खोज है की है वो है एनरिको फर्मी ने। एनरिको फर्मी ने नाभिकीय रिएक्टर की खोज की है। तो क्वेश्चन थ्री का जो करेक्ट आंसर हुआ वो ए हुआ, three four two one. Next next question पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है केंद्रीय धान संस्थान कटक के वैज्ञानिकों द्वारा विश्व का प्रथम अति अत्युत्तम धान का नामकरण हुआ, ठीक है। कटक में केंद्रीय धान संस्थान है, उसने वहाँ के जो वैज्ञानिक थे उन्होंने अति उत्तम धान जो है उसका नामकरण किया। तो क्या नाम उसको दिया? ऑप्शंस हैं अनुश्री, चांदनी, के फोर हंड्रेड टू या फिर लुनीश्री। क्वेश्चन फोर का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी लुनीश्री। केंद्रीय धान संस्थान जो कटक में है, कटक के वैज्ञानिकों द्वारा विश्व का प्रथम अति उत्तम धान जो है उसको लुनिश्री नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव में है कूचुक किस पदार्थ का स्रोत है? ऑप्शंस हैं रबड़, जैव ईंधन, मॉर्फिन या फिर कोडीन। क्वेश्चन सिक्स का, सॉरी क्वेश्चन फाइव का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी मॉर्फिन। कुचुक जो है वो मॉर्फिन पदार्थ का स्रोत है। पहले तो ये जान लें कुचुक होता क्या है। ये कुछ विशिष्ट वृक्षों का वह दूधिया जो निर्यात होता है, ठीक है, जो निकलता है दूध के रूप में, जो कि सूख करके एक लचीला और रबर की तरह का ये एक कवच जैसा बन जाता है, ठीक है। तो एक लचीला और रबर की जैसा जो है ये बन जाता है, ये इसका स्वरूप दिया गया है कूचुक। तो कूचुक जो होता है वो मॉर्फिन जो होती है, नशीला पदार्थ जो होता है, उसका ये स्रोत है। बाकी जैसे यहाँ पे हैं और जो ऑप्शंस हैं उनमें जबकि जो कोयला और पेट्रोलियम ये सब जो है, कोयला, पेट्रोलियम, बायोगैस, गोबर गैस, ये सब जैव ईंधन के अंतर्गत आ जाएंगे और रबर जो होता है वो एक प्राकृतिक अवस्था में पाया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। क्वेश्चन फाइव का जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन सी है कि कुचुक जो है वो मॉर्फिन पदार्थ का स्रोत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question six में है, वायुयानों के टायरों को फुलाने के लिए प्रयुक्त की जाने वाली गैस कौन सी है? ऑप्शन हैं हाइड्रोजन, हीलियम, नाइट्रोजन और ऑर्गन। तो क्वेश्चन सिक्स का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी, नाइट्रोजन। वायुयानों के टायरों को भरने हेतु नाइट्रोजन गैस प्रयुक्त की जाती है, क्योंकि नाइट्रोजन गैस का जो दबाव होता है वो कम होने के कारण वायुयान के उतरते एवं रुकते समय विस्फोट की संभावना कम होती है। तो इनका मेनली जो जो दबाव होता है वो कम होता है, तो इस वजह से जो वायुयान के जो टायर होते हैं उनमें नाइट्रोजन भरी जाती है ताकि इसका जो वो फटे ना, विस्फोट ना हो उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question seven में है, वह रेडियो समस्थानिक जिसे परिवहन तंत्र में खून के थक्के का पता लगाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। वही जो सर्कुलेटरी सिस्टम जो होता है उसमें इसका यूज़ किया जाता है, वो कौन सा है? ऑप्शन हैं arsenic seventy four, cobalt sixty, I one hundred thirty one, one hundred thirty one और sodium twenty four. Question seven का जो करेक्ट आंसर है वो है option D, sodium twenty four. Sodium twenty four जो है ये एक समस्थानिक है सोडियम का, इसका प्रयोग किया जाता है रेडियो समस्थानिक है, जिसे जिसका जो सर्कुलेटरी सिस्टम परिवहन तंत्र होता है उसमें खून के थक्के का पता लगाना कि कहीं कहाँ का जो है खून के थक्का जमा है कि नहीं जमा है, तो इसका पता लगाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question eight में है थैलियम में पारा का विलयन कैसा मिश्रण है? ऑप्शन हैं ठोस में द्रव का विलयन, द्रव में द्रव का विलयन, गैस में द्रव का विलयन या फिर ठोस में गैस का विलयन। क्वेश्चन एट का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, ठोस में द्रव का विलयन। थैलियम जो होता है वो एक ठोस पदार्थ है और पारा हम लोग जानते हैं ये लिक्विड में आता है, ठीक है, द्रव में आ जाएगा। तो ठोस और यानी थैलियम और पारे का जो विलयन होता है उसमें ठोस और द्रव का वो विलयन कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question nine में दिया गया है कि क्रुक्स कांच जो होता है उसका प्रयोग किसमें होता है? ऑप्शंस हैं बोतलें बनाने में, जो कांच की बोतलें होती हैं ना उनको बनाने में, या प्रयोगशाला में प्रयोग होने वाले जो कांच के बर्तन होंगे उनमें, या धूप चश्मे के लेंस में, धूप में जो चश्मे लगाए जाते हैं उनमें जो लेंस होता है उसमें, या फिर दूरबीन के लेंस में। तो किसमें जो है वो जो क्रुक्स कांच है उसका प्रयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन नाइन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी, धूप चश्मों के लेंस में। धूप चश्मों के लेंस में क्रुक्स कांच का प्रयोग किया जाता है और ये जो कांच होता है वो सीरियम ऑक्साइड सिलिका का बना होता है, ठीक है। किसका बना होता है? सीरियम ऑक्साइड सिलिका का।
नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन टेन में है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा कूट की सहायता से उत्तर दीजिए। जो यहाँ पे सूचियाँ दी गई हैं, सूची वन में देखिए क्या क्या है, डेंड्रोलॉजी, ऑफियोलॉजी, सोरोलॉजी और सिल्वीकल्चर। तो यहाँ पे मेनली जो है स्टडीज़, एक ग्रुप ऑफ स्टडीज़ दी गई हैं और इनमें किसकी, किसमें किसकी स्टडी करनी है वो यहाँ पे दिया गया सूची टू में। तो सूची दो में है छिपकलियों का अध्ययन, वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन, काष्ठीय पेड़ों का संवर्धन या सर्पों का अध्ययन। तो कूट की सहायता से हमें इसका आंसर देना है। क्वेश्चन टेन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए। तो क्वेश्चन टेन का जो करेक्ट आंसर था वो है option A two four one three से मैच करके एक बार देख लेते हैं। देखिए जो डेंड्रोलॉजी है, डेंड्रोलॉजी में वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है। फिर है ऑफियोलॉजी, ऑफियोलॉजी में सर्पों का अध्ययन किया जाता है। सौरोलॉजी में छिपकलियों का अध्ययन किया जाता है। और लास्ट में आता है सिल्वीकल्चर, जिसमें काष्ठी पेड़ों का संवर्धन, इसका अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन टेन का जो करेक्ट आंसर हुआ वो ए हुआ, टू फोर वन थ्री। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो यहीं पे ही एंड होती है। Thanks for watching.